नमस्कार, मैं हूँ निवेदिता। भारत सरकार ने जम्मू-कश्मीर से 370 हटाने और जम्मू-कश्मीर को दो टुकड़ों में बांटकर लद्दाख को अलग कर दिया और दोनों को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया और इस कदम को लेकर पूरे भारत में स्वागत हुआ, लेकिन वहीं कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं और सरकार की मंशा पर सवाल उठा रहे हैं। इसी बीच पाकिस्तान, जिसकी गिद्ध नजर जम्मू-कश्मीर और भारत को स्थिर करने की रही है, वो भारत के इस कदम से बिलबिला उठा और पूरे पाकिस्तान के लोगों के सीने पर सांप लौट गया और इसको प्रोपेगेंडा बनाते हुए पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने ले जाने का फैसला किया, लेकिन किसी ने उसकी बात नहीं सुनी। इसी बीच भारत में अब ये मांग उठने लगी है कि भारत अब आजाद कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाए और इसको लेकर बीजेपी के ही राज्यसभा सांसद Subramanian Swamy ने आवाज उठाई है। स्वामी ने सरकार के फैसले का समर्थन करते हुए कहा कि अब इस मुद्दे में ऐसा कुछ नहीं है जिसके लिए डोनाल्ड ट्रंप को मध्यस्थता करनी पड़े। अब ट्रंप को Imran Khan से कहना चाहिए कि अवैध रूप से कब्जाई गई भारतीय जमीन लौटा दें और मेरा मानना है कि ये सरकार एक मजबूत सरकार है और इस सरकार ने जिस तरह से जम्मू-कश्मीर पर एक्शन लिया है, ठीक वैसे ही पाक अधिकृत कश्मीर पर लेगी और अगला फैसला भी ऐसी ही निश्चितता के साथ लिया जाएगा। पाकिस्तान के कब्जे में जो जमीन है उसे वापस पाना हमारा अगला एजेंडा है और मुझे उम्मीद है कि जिस निश्चितता के साथ प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने यह फैसला लिया है, ठीक वैसे ही वो अगला फैसला भी लेंगे। स्वामी ने कहा कि नरसिम्हा राव सरकार के समय में भी संसद ने पाक अधिकृत कश्मीर को वापस लेने का प्रस्ताव पारित किया था, लेकिन तब ये हो नहीं पाया था। लेकिन अब जम्मू-कश्मीर पर सरकार के एक्शन प्लान से ये लगने लगा है कि अब पाक अधिकृत कश्मीर भारत का जल्द हिस्सा बन सकता है। यहां पर हम आपको कुछ फैक्ट्स बताते चलें कि अनुच्छेद पैंतीस ए के तहत जम्मू-कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा मिला हुआ था। इस अनुच्छेद के समाप्त होते ही राज्य का विशेष दर्जा समाप्त हो गया है और राज्य के स्थायी निवासियों की दोहरी नागरिकता खत्म हो गई है। अब सभी कश्मीरी भारत के नागरिक होंगे। इसके अलावा अब जम्मू-कश्मीर के बाहर के लोग भी यहां पर संपत्ति खरीद सकेंगे। अभी तक दूसरे राज्यों के लोगों को जम्मू-कश्मीर में संपत्ति खरीदने का अधिकार नहीं था। साथ ही बाहरी लोगों को राज्य सरकार की नौकरी करने का अधिकार मिल जाएगा। इस अनुच्छेद के समाप्त होने के बाद राज्य के बाहर के लोग भी जम्मू-कश्मीर में स्थायी तौर पर निवास कर सकते हैं। तो अब आप समझ सकते हैं कि Modi Amit Shah की जोड़ी कुछ भी कर सकती है और हो सकता है कि आजाद कश्मीर भी भारत का राज्य बन जाए, क्योंकि कहा जाता है कि Amit Shah और Modi जो करते हैं, करने से पहले लोगों को चौंकाते हैं और एक दिन ये खबर जरूर आ सकती है कि भारत ने पाक अधिकृत कश्मीर को अपना राज्य बना लिया है और आप इस खबर को सुनकर चौंक जरूर जाएंगे।
एक राष्ट्र के तौर पर, एक परिवार के तौर पर आपने, हमने, पूरे देश ने एक ऐतिहासिक फैसला लिया है। एक ऐसी व्यवस्था जिसकी वजह से जम्मू-कश्मीर और लद्दाख के हमारे भाई-बहन अनेक अधिकारों से वंचित थे, जो उनके विकास में बड़ी बाधा थी, वो हम सबके प्रयासों से अब दूर हो गई है। जो सपना सरदार वल्लभ भाई पटेल का था, बाबा साहब आंबेडकर का था, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का था, अटल जी और करोड़ों देशभक्तों का था, वो सपना अब पूरा हुआ है। जम्मू-कश्मीर और लद्दाख में एक नए युग की शुरुआत हुई है। अब देश के सभी नागरिकों के हक भी समान है और दायित्व भी समान है। मैं जम्मू-कश्मीर के लोगों को, लद्दाख के लोगों को और प्रत्येक देशवासी को हृदयपूर्वक बहुत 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 बधाई देता हूं। साथियों, समाज जीवन में कुछ बातें समय के साथ इतनी घुलमिल जाती हैं कि कई बार उन चीजों का एक प्रकार से मन में स्थायी भाव बन जाता है, स्थायी मान लिया जाता है। ये भाव आ जाता है कि कुछ बदलेगा ही नहीं, बस ऐसे ही चलेगा। आर्टिकल 370, अनुच्छेद 370 के साथ भी ऐसा ही हुआ। उसमें जम्मू-कश्मीर और लद्दाख के हमारे भाई-बहनों की, हमारे बच्चों की जो हानि हो रही थी, उसकी चर्चा ही नहीं होती थी। हैरानी की बात यह है कि आप किसी से भी बात करें तो कोई ये भी नहीं बता पाता था कि अनुच्छेद 370 से जम्मू-कश्मीर के लोगों के जीवन में क्या लाभ हुआ। भाई और बहनों, आर्टिकल 370 और 35 ए ने जम्मू-कश्मीर को अलगाववाद, आतंकवाद, परिवारवाद और व्यवस्थाओं में बड़े पैमाने पर फैले भ्रष्टाचार के अलावा कुछ नहीं दिया। इन दोनों अनुच्छेद का देश के खिलाफ कुछ लोगों की भावनाएँ भड़काने के लिए पाकिस्तान द्वारा एक शस्त्र के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। इसकी वजह से पिछले तीन दशक में लगभग बयालीस हजार निर्दोष लोग, 42,000, ये आंकड़ा किसी की भी आँख में से आँसू ला देता है। बयालीस हजार निर्दोष लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। जम्मू-कश्मीर और लद्दाख का विकास उस गति से नहीं हो पाया जिसका वो हकदार था। अब व्यवस्था की ये कमी दूर होने से जम्मू-कश्मीर और लद्दाख के लोगों का वर्तमान तो सुधरेगा ही, उनका भविष्य भी सुरक्षित होगा। साथियों, हमारे देश में कोई भी सरकार हो, वो संसद में कानून बनाकर देश की भलाई के लिए काम करती है। किसी भी दल की सरकार हो, किसी भी गठबंधन की सरकार हो, ये कार्य निरंतर चलता रहता है। कानून बनाते समय संसद में काफी बहस होती है, संसद के बाहर भी बहुत चर्चा होती है, चिंतन मनन होता है। उसकी आवश्यकता, उसके प्रभाव को लेकर गंभीर पक्ष रखे जाते हैं। इस प्रक्रिया से गुजरकर जो कानून बनता है वो पूरे देश के लोगों का भला करता है। लेकिन कोई कल्पना नहीं कर सकता कि संसद इतनी बड़ी संख्या में कानून बनाए और वो कानून देश के एक हिस्से में लागू ही ना हो। यहां तक कि पहले की जो सरकारें एक कानून बनाकर वाहवाही लूटती थी, वो भी ये दावा नहीं कर पाती थी कि उनका बनाया कानून जम्मू-कश्मीर में भी लागू होगा। जो कानून देश की पूरी आबादी के लिए बनता था, उसके लाभ से जम्मू-कश्मीर के डेढ़ करोड़ से ज्यादा लोग वंचित रह जाते थे। सोचिए, देश के अन्य राज्यों में बच्चों को शिक्षा का अधिकार है, लेकिन जम्मू-कश्मीर के बच्चे इससे वंचित थे। क्या गुनाह है उन बच्चों का? देश के अन्य राज्यों में बेटियों को जो सारे हक मिलते हैं, वो सारे हक जम्मू-कश्मीर की बेटियों को नहीं मिलते थे। देश के अन्य राज्यों में सफाई कर्मचारियों के लिए सफाई कर्मचारी एक्ट लागू है, लेकिन जम्मू-कश्मीर के सफाई कर्मचारी इससे वंचित थे, उनको ये हक नहीं दिया गया था। देश के अन्य राज्यों में दलितों पर अत्याचार रोकने के लिए सख्त कानून लागू है, लेकिन जम्मू-कश्मीर में ऐसा नहीं था। देश के अन्य राज्यों में अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षण के लिए माइनॉरिटी एक्ट लागू है, लेकिन जम्मू-कश्मीर में ऐसा नहीं था। देश के अन्य राज्यों में मजदूरों के लिए, श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए मिनिमम वेजेस एक्ट लागू है, लेकिन जम्मू-कश्मीर में काम करने वाले श्रमिकों को ये सिर्फ और सिर्फ कागजों पर ही लटका हुआ मिलता था। देश के अन्य राज्यों में चुनाव लड़ते समय एससी, एसटी, अनुसूचित जनजाति के भाइयों बहनों को आरक्षण का लाभ मिलता था, लेकिन जम्मू-कश्मीर में ऐसा नहीं था। साथियों, अब आर्टिकल 370 और 35 ए।